हेलो बच्चों, तो बच्चों आज की जो क्लास है उसमें हम करने वाले हैं probability की जो सेट सी है उसके क्वेश्चन आज के इस क्लास में करने वाले हैं। तो सबसे जो पहला क्वेश्चन है उसमें कहता है कि what is the probability that a leap year selected at random would contain 53 Saturday. अगर यहाँ लीप ईयर वर्ड दे दिया ना तो आंसर टू बाई सेवन आएगा, और नॉन लीप ईयर होगा तो वन बाई सेवन आएगा। ठीक है, ये वैसे याद रखना, पर लॉजिक ये है कि जब आप लीप ईयर करते हो तो टोटल नंबर ऑफ वीक्स हमारे पास जो है साल के अंदर 52 होते हैं। 52 से अगर आप 366 को, क्योंकि लीप ईयर है तो 366 डेज होंगे, तो 52 से अगर आप 366 को डिवाइड करते हो तो दो दिन आपके पास एक्स्ट्रा बच जाते हैं, ये रिमाइंडर बचता है। और नॉन लीप ईयर होता है तो एक ही रिमाइंडर बचता है, तो एक ही रिमाइंडर बचता है तो वो सैटरडे एक ही बार आएगा, चाहे कभी भी लगा लो, सात में से एक बार सैटरडे हो जाएगा। लेकिन जब दो दिन बचते हैं तो सैटरडे आने की पॉसिबिलिटी दो बार हो जाती है, या तो फ्राइडे सैटरडे या सैटरडे संडे। ठीक है, इसलिए probability उसकी टू बाई सेवन आती है। चाहे सैटरडे हो, चाहे संडे हो, चाहे मंडे हो, सभी में ये आंसर सेम ही रहता है। सेकंड में कहता है if an unbiased coin is tossed three times, आपने एक अनबायस्ड कॉइन को तीन बार फेंका, what is the probability of getting more than one head, तो एक हेड से ज़्यादा आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो एक हेड से ज़्यादा मतलब दो बार हेड आ रहा है या तीन बार हेड आ रहा है। तो दो बार अगर हेड आता है तो क्या क्या होता है, ऐसे हो सकता है हेड हेड टेल, ठीक है, head tail head, tail head head, ये दो बार हो गया, और तीन बार आएगा हेड हेड हेड। अगर हम इसकी probability निकालें तो हेड की probability वन बाई टू, इसकी वन बाई टू, इसकी वन बाई टू, तो इसकी probability बन गई वन बाई एट, इसकी भी वन बाई एट, इसकी भी वन बाई एट, इसकी भी वन बाई एट, तो टोटल आ गया आपके पास फोर बाई एट, यानी आंसर आ गया वन अपॉन टू। ऑप्शन बनेगा सेकंड का सी। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसमें कहता है कि two unbiased dice are rolled, दो अनबायस्ड डाइस हैं, दोनों को रोल करते हैं, what is the probability of getting point neither six nor nine. ये कह रहा है कि जो पॉइंट आ रहा है, पॉइंट मतलब दोनों का सम जो आ रहा है डाइस पर, ना तो छः आएगा ना नाइन आएगा, ये नंबर नहीं आने चाहिए। तो हम लेकिन यही नंबर हम काउंट कर लेते हैं, क्योंकि ये काउंट करने आसान है, अब इनको नहीं छोड़ के करेंगे तो बहुत सारे नंबर हो जाएंगे। तो टोटल तो थर्टी सिक्स हो गए। अब सिक्स कब कब आ सकता है, सिक्स आता है आपके पास आ, कब कब आता है, वन फाइव पर आएगा, फाइव वन पर आएगा, ठीक है, टू फोर पर आएगा, फोर टू पर आएगा और थ्री थ्री पर आएगा। पांच बार ऐसा होता है जब सिक्स आता है। और नाइन कब कब आएगा, नाइन आएगा जब आप लोगे three six, six three, four five, five four, ठीक है, बस चार ही होंगे, तो चार ही हो गए आपके पास। तो टोटल नाइन बार ऐसा होता है जब या तो सम सिक्स आता है या फिर सम नाइन आता है। तो टोटल आपके पास हो गया वन, वन में से आप इसको माइनस कर दो नाइन अपॉन थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स माइनस नाइन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन अपॉन थर्टी सिक्स, तीन से काट दो, और कट जाएगा। तीन को डिवाइड करोगे तो आप चार से तो zero point seven five third का आंसर बनेगा आपका सी। Question number fourth, fourth में कहता है कि what is the probability that four children selected at random would have different birthday. उनका बर्थडे डिफरेंट डे पर आता है। तो अगर पहले वाला बच्चा हम सेलेक्ट करते हैं तो हमारे पास टोटल तो 365 डेज आते हैं, ठीक है, उसमें से किसी भी दिन पहले वाले का बर्थडे आ सकता है। जब दूसरे वाले को आप लोगे तो क्योंकि बर्थडे सेम डे नहीं होना चाहिए, तो इसके पास जो एक दिन जिस दिन इसका बर्थडे आया था वो दिन कम कर दो, तो 364 डेज हो गए, टोटल तो यही रहेगा। इसके पास फिर एक दिन कम कर दो, इसके पास फिर एक दिन कम कर दो, तो ये तो हो जाएगा कैंसिल, 364, 363, 362 और नीचे आ जाएगा इसकी पावर 3, तो ऑप्शन बनेगा आपके पास ए। क्वेश्चन नंबर 5 में कहता है कि एक बॉक्स है, इसके अंदर 5 वाइट बॉल है और 7 ब्लैक बॉल है, 2 successive drawn of 3 balls are made. हम क्या करते हैं, दो बार ऐसा करते हैं कि हम 3 बॉल निकालते हैं। अब एक बार कहता है कि भाई विद रिप्लेसमेंट और एक बार कहता है विदाउट रिप्लेसमेंट। तो विद रिप्लेसमेंट और विदाउट रिप्लेसमेंट में क्या क्या बनेगा हमारे पास सीन। अगर हम विद रिप्लेसमेंट करेंगे तो हमने क्या करा कि हमने 3 बॉल निकाली, मान लो 3 बॉल हमने निकाली वाइट वाली, तो 5 में से हमने 3 बॉल निकाल ली, टोटल बॉल हमारे पास 12 थी, 12 में से हमने 3 बॉल निकाल ली। अब ये क्यों कह रहा है कि विद रिप्लेसमेंट कह रहा है, तो इसका मतलब जो बॉल आपने अब निकाली थी ना उनको वापस डाल दो। अब उसके बाद 3 ब्लैक बॉल निकालो, 3 ब्लैक बॉल निकालोगे तो 7 ब्लैक बॉल है, उसमें से 3 निकलेंगी, टोटल 12 थी, 12 में से 3 आ जाएंगी। इसको सिंप्लीफाई करोगी, इसको सिंप्लीफाई करके क्या आएगा, उसी से हमें आंसर पता चल जाएगा वैसे तो, क्योंकि अगर इन चारों में से पहला वाला ऑप्शन जो आ गया हमारे पास वही आंसर है। फाइव सी थ्री को आप सॉल्व करोगे तो ये कितना बनता है, फाइव इंटू में four into three divided by three factorial, seven into में सिक्स इंटू में फाइव डिवाइडेड बाय थ्री फैक्टोरियल। बाद की जो टर्म आ रही है वो कट जाएगी, वो मैं लिख नहीं रहा हूँ, ठीक है, शॉर्टकट यूज़ कर रहे हैं। और नीचे आ जाएगा ट्वेल्व सी थ्री, दो बार आ रहा है तो हम 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे सीधा, ट्वेल्व सी थ्री यानी twelve eleven ten divided by, divided by two से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, स्क्वायर करना पड़ेगा, 3 फैक्टोरियल। दो बार ही लिख लेते हैं सीधा, छोड़ो।
क्योंकि इससे ये कैंसिल हो जाएगा, इससे ये कैंसिल हो जाएगा। अब बाकी देखो क्या क्या कैंसिल हो रहा है, चार तीन बारह, ये कैंसिल हो गया, और, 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 और पाँच से कैंसिल हो जाएगा दो पे, दो से ये कैंसिल हो गया तीन पे, और यहाँ से तीन से ये कैंसिल हो जाएगा चार पे, पाँच से कैंसिल हो जाएगा दो पे, ऊपर रह गया सेवन, ऊपर रह गया सेवन, नीचे रह गया इलेवन फोर इलेवन और टू, तो इलेवन इलेवन हो गया वन ट्वेंटी वन, वन ट्वेंटी वन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे, आठ दूनी सोलह, आठ और एक नौ, सेवन अपॉन में नाइन सिक्स एट, तो ऑप्शन दो बनेगा हमारा डी। ठीक है, ऑप्शन बनेगा हमारा इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव है, ऑप्शन तो डी बन गया। लेकिन अगर आपको विदाउट रिप्लेसमेंट निकालना होता तो आप क्या करते, इसमें हम क्या करेंगे, फाइव सी थ्री आपने पहले निकाल लिया, अब यहाँ पर क्योंकि विदाउट रिप्लेसमेंट करना है आपको, तो यहाँ जो टोटल आएगा ना वो कम कर देना बस, सेवन सी थ्री और नाइन सी थ्री, इसका टोटल कम कर देना। ठीक है, और इसने ये बोला है कि जो पहला ड्रॉ है वाइट बॉल का हो, दूसरा ड्रॉ ब्लैक बॉल का हो, तो इसके ऑप्शन को रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसी को सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास ये बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में इसने दिया कि आपको कि भाई तीन बॉक्सेस है जिसके अंदर ये कंपोजिशन है। ठीक है, पहले बॉक्स के अंदर ये रेड बॉल है, ठीक है, और मैं अलग-अलग ही कर देता हूँ, ये रेड बॉल है, इसमें ये रेड बॉल है, इसमें ये रेड बॉल है, फिर यहाँ पर वाइट बॉल है, ठीक है, यहाँ पर ये वाइट, यहाँ पर ये वाइट और यहाँ पर ये वाइट, और फिर सिक्स ब्लू बॉल है यहाँ पर, ये ब्लू बॉल है, ये ब्लू बॉल है और ये ब्लू बॉल है। अब ये कह रहा है कि if one ball is drawn at random then what is the probability that they would have same colour. एक बॉल हम निकालनी है तीनों बॉक्सेस से और वो सेम कलर की बॉल होगी। तो अगर हम रेड वाली बॉल निकालें तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या बनेगी, रेड वाली बॉल यहाँ से निकालोगे तो आएगी पाँच बॉल है, अपॉन में कितनी हो जाएगी, पाँच सात बारह, बारह और छः अठारह, सभी के अंदर अठारह है क्या, चार आठ चौदह, यहाँ पर बीस है, अलग अलग है। यहाँ से हम रेड बॉल निकालेंगे तो आएगी फोर अपॉन ट्वेंटी, और यहाँ से रेड बॉल निकालेंगे तो आएगा थ्री अपॉन थ्री फोर ज़ा थ्री और फोर सेवन, सेवन और टू नाइन, ये हो गया। ठीक है, प्लस उसके बाद निकालनी है आपको वाइट बॉल। वाइट बॉल यहाँ पर सात है, यहाँ पर आठ है, यहाँ पर चार है, तो सात आठ और चार, नीचे ये आएगा अठारह बीस और नौ, तो अलग अलग करने की ज़रूरत ही नहीं कुछ। प्लस उसके बाद निकालनी है आपको ब्लू। ब्लू यहाँ से है छः, यहाँ से है छः, यहाँ से है दो, नीचे यही रहेगा। अब देखो इनका टोटल पाँच चौक बीस दिए साठ, साठ इधर से आया, यहाँ पर आएगा आठ चौक बत्तीस, बत्तीस को सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस और एक बाईस, छः एक छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर। नीचे भी मल्टीप्लाई मत करो, काटेंगे इसे ऐसे ही रहने दो। इनको ऐड करा, चार और दो छः, सात और दो नौ, नौ और छः पंद्रह, दो और एक तीन। इसको कैंसिल करो जितना इसको कैंसिल कर सकते हो। तो हमने इसको पाँच छः ग्यारह और तीन चौदह, दो से तो कट जाएगा, दो सत्ते चौदह, सत्रह दूनी चौंतीस और दो अट्ठे सोलह, दो से कट गया नौ पे, और काट लो दो से, दो अट्ठे सोलह, दो निम अठारह, यहाँ से आ गया दस, तो और तो कटेगा नहीं मेरे ख्याल, ये एटी नाइन आ गया, नीचे nine nine eighty one, eight one zero, eighty nine upon में एट वन ज़ीरो ऑप्शन में देखो एटी नाइन अपॉन में सेवन टू नाइन तो आ रहा है, तो मल्टीप्लाई में कुछ गड़बड़ तो नहीं है। ऑप्शन आ रहा है हमारा इसमें सिक्स का ऑप्शन है ए, यानी एटी नाइन तो हमारा ठीक आ रहा है, ऊपर नीचे सेवन टू नाइन टोटल तो गलत नहीं करा। यहाँ पर देखो चार आठ बारह, बारह और छः अट्ठारह, अट्ठारह बॉल हैं, यहाँ पर अट्ठारह बॉल हैं, तो ये टोटल हमारा हो गया है गलत। ये अट्ठारह आएगा, ये अट्ठारह आएगा और ये अट्ठारह आएगा, और यहाँ पर भी अट्ठारह आएगा और यहाँ पर भी अट्ठारह आएगा, और यहाँ पर कटने के बाद नौ आ जाएगा। तो इधर अट्ठारह, इधर अट्ठारह, इधर अट्ठारह, यहाँ भी अट्ठारह, यहाँ अट्ठारह था, यहाँ काटा था हमने नाइन, तो नीचे आ जाएगा सेवन टू नाइन, तो ऑप्शन बनेगा इसका ए। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास, इसमें कहता है कि number is selected random from the first one thousand natural number, एक हज़ार नेचुरल नंबर है आपके पास। What is the probability that the number so selected would be a multiple of seven और इलेवन? सेवन से या इलेवन से, दोनों में से किसी से भी डिवाइड हो जाए, ऐसे नंबर आपको चाहिए। अब ऐसे नंबर यहाँ पर कितने होंगे पहले तो वो हमें फाइंड करना पड़ेगा। अगर हम मल्टीपल ऑफ सेवन देखेंगे, मल्टीपल ऑफ सेवन यानी सेवन, फोर्टीन, इस तरह से कर करके लास्ट में कौन सा नंबर आएगा आपके पास। वन थाउजेंड को अगर मैं डिवाइड करके देखूं सेवन से, छः रिमाइंडर आ रहा है तो लास्ट वाला नंबर आएगा नाइन नाइन फोर। और नंबर कितने होंगे, ये वन फोर्टी टू क्वोशेंट आ रहा है ना, तो ये जितने भी नंबर है ये सारे होंगे वन फोर्टी टू। ऐसे मल्टीपल ऑफ इलेवन आप निकालोगे तो इलेवन फिर ट्वेंटी टू, लास्ट में आ जाएगा ट्रिपल नाइन नहीं आएगा। वन थाउजेंड को डिवाइड करके देखो आप इलेवन से, इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन, ठीक है, दस रिमाइंडर बच रहा है तो नाइन नाइन जीरो, और इस तरह के नंबर बनेंगे हमारे पास नाइन्टी। अब लेकिन कुछ नंबर ऐसे होंगे जो सेवन से भी डिवाइड हो रहे होंगे, इलेवन से भी हो रहे होंगे, जैसे सेवेंटी सेवन, तो उनको हटाने के लिए हम क्या करेंगे, multiple of seven and eleven. Seven and eleven मतलब सेवेंटी सेवन हो गया, क्योंकि ये दोनों प्राइम नंबर है, तो सेवेंटी सेवन। ऐसे सेवेंटी सेवन से आगे कितने नंबर बनेंगे हमारे पास, वन थाउजेंड को आप डिवाइड कर दो सेवेंटी सेवन से, नौ में से सात गए दो, फिर आप जाओगे तीन पर, तीन सत्ते इक्कीस और दो तेईस, तीन में नहीं दो से जाएंगे, दो सत्ते चौदह और दो सोलह, यहाँ पर नंबर बनेंगे बारह। कौन सा नंबर बनेगा छोड़ो उसको। तो ये आपके पास ए हो गया, ये बी हो गया, ये इंटरसेक्शन हो गया, हमें यूनियन फाइंड करना है, तो ए प्लस में बी माइनस यूनियन, ठीक है, और टोटल नंबर कितने, वन थाउजेंड। तो इन दोनों को सॉल्व करो, एक सौ चालीस में से बारह गए एक सौ तीस, एक सौ तीस और नब्बे, तेरह और नौ बाईस, दो सौ बीस और नीचे एक हज़ार। आंसर आ गया, अ, दो से करेंगे तो यहाँ इलेवन अपॉन में फिफ्टी, इलेवन अपॉन फिफ्टी मतलब आ जाएगा जीरो पॉइंट टू टू। तो सेवन्थ का ऑप्शन बनेगा हमारे पास सी। क्वेश्चन नंबर एट्थ में कहता है कि एक बैग है जिसके अंदर आठ रेड बॉल हैं, पांच वाइट बॉल हैं, two successive draw of three balls are made without replacement. यहाँ पर विदाउट रिप्लेसमेंट है। The probability that the first draw will produce three white ball and the second ball three red ball. जो भी पीछे हमने क्वेश्चन करा था उसी क्वेश्चन की तरह ही है। तो यहाँ पर पहले आपको तीन वाइट बॉल लेनी है, वाइट बॉल आपके पास पाँच है। उसके बाद क्योंकि विदाउट रिप्लेसमेंट है ना, तो पहले इसकी जब probability आप निकालोगे तो आठ पाँच तेरह, तेरह बॉल है, उसमें से तीन निकलेगी। उसके बाद आप रेड बॉल निकालोगे, रेड बॉल आपके पास आठ है, लेकिन विदाउट रिप्लेसमेंट है, जो तीन बॉल आपने निकाली थी वो वापस नहीं डाली है, तो टेन सी थ्री। तो सभी के जो बेस में ना डिनोमिनेटर में सभी के थ्री फैक्टोरियल आएगा, तो वो लिखने की ज़रूरत नहीं है, टाइम अपना बचाओ। ऊपर क्या आ जाएगा यहाँ पर फाइव फोर थ्री, इधर आ जाएगा एट सेवन सिक्स, नीचे आ जाएगा थर्टीन ट्वेल्व इलेवन।
टेन नाइन एट, इसको सॉल्व कर दो, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो देखो अब क्या क्या कर सकते हैं, चार तीन बारह तो ये हो गया, ठीक है, आठ ये हो गया, और छः से क्या कटेगा, पाँच से ये कटेगा, दो से ये कटेगा, तीन से ये कटेगा, तो ऊपर बचा आपके पास सेवन, नीचे आ गया थर्टीन, इलेवन और थ्री, ठीक है, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री हो गया, थर्टी थ्री को इससे करेंगे तेरह तीन उनतालीस, उनतालीस और तीन बयालीस, सेवन अपॉन में फोर टू नाइन, ऑप्शन आ गया एट्थ का सी। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, इसमें कहता है there are two boxes containing five white and six blue ball, three white and seven blue balls. If one of the boxes is selected, पहले हमें इसमें से एक बॉक्स सेलेक्ट करना है, and a ball is random, and a ball is drawn from it, then the probability the ball is blue. अगर मान लो आपने पहला वाला बॉक्स सेलेक्ट करा, तो पहले वाले बॉक्स के अंदर से आपने ब्लू बॉल सेलेक्ट करी, तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, पहले तो बॉक्स सेलेक्ट करेंगे उसकी प्रोबेबिलिटी बनेगी वन बाई टू, क्योंकि दो बॉक्स हैं, दोनों में से आपने कोई एक बॉक्स सेलेक्ट करा तो उसकी प्रोबेबिलिटी वन बाई टू। अब उसमें से आपने ब्लू बॉल सेलेक्ट करी तो ब्लू बॉल की प्रोबेबिलिटी आ गई सिक्स अपॉन इलेवन। या फिर क्या होगा, जब आपने दूसरा वाला बॉक्स सेलेक्ट करा तो उसकी प्रोबेबिलिटी भी वन बाई टू, और उसके अंदर से जो ब्लू बॉल है वो है आपके पास सेवन और टोटल है टेन, तो ये आ गया आपके पास सिक्स अपॉन में, इसको कैंसिल कर देते हैं, three upon eleven plus seven upon twenty, LCM करते हैं टू ट्वेंटी आ जाएगा, बीस तीस साठ और सतहत्तर इधर, वन थर्टी सेवन अपॉन में टू ट्वेंटी, ऑप्शन आ गया नाइन्थ का सी। क्वेश्चन नंबर टेंथ कहता है problem in the probability was given to the C A student A B C whose chances of solving are this this and this, तो what is the probability that the problem would be solved. अब ये कह रहा है कि जो स्टूडेंट ए है ये इसको सॉल्व कर देता है, इसकी प्रोबेबिलिटी ये है, तो ये सॉल्व नहीं कर पाता, ये भी निकाल लेते हैं two by three. Probability of B one upon five है, तो ये सॉल्व नहीं कर पाता, ये हो जाएगा four upon five. Probability of C one by two है, तो ये सॉल्व नहीं कर पाता, ये भी वन अपॉन टू हो गया। अब आपसे ये पूछा जा रहा है कि what is the probability that the problem would be solve, problem solve हो जाएगी। अब प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कैसे होगी, या तो एक ने सॉल्व कर दी, या दोनों ने सॉल्व कर दी, या तीनों ने सॉल्व कर दी। तो ये निकालने के बजाय हम ये निकाल लेते हैं कि प्रॉब्लम को कोई सॉल्व ही नहीं कर पाया, कोई प्रॉब्लम को सॉल्व ही नहीं कर पाया, और टोटल प्रोबेबिलिटी होती है वन, उसमें से हम इसको कर देते हैं माइनस, ना तो ए ने सॉल्व करी, ना बी ने सॉल्व करी, ना सी ने सॉल्व करी। Two upon three, four upon five, one upon two.
टू से ये two cancel, one minus four upon fifteen, fifteen minus four eleven upon fifteen. तो ऑप्शन आ गया टेंथ का डी। इलेवंथ में कहता है कि there are three person age this this and this, the survival probability of these three person for another five year is this, यानी अगले पाँच साल तक ये लोग जिंदा रहेंगे, इसकी probability ये है। What is the probability that at least two of them would survive another five year. तो उसमें से कम से कम जो दो लोग हैं ना वो सर्वाइव कर रहे हैं, तो कम से कम दो लोग सर्वाइव कर रहे हैं, मतलब जो पहला पर्सन है उसको हम ए मान लेते हैं पिछले क्वेश्चन की तरह ही, ये जीरो पॉइंट सेवन है तो ये सर्वाइव अगर नहीं कर पा रहा तो ये हो गया जीरो पॉइंट थ्री, ये सर्वाइव कर रहा है जीरो पॉइंट फोर, ये सर्वाइव नहीं कर रहा जीरो पॉइंट सिक्स, ये सर्वाइव कर रहा है, बहुत कम प्रोबेबिलिटी है इसकी, सबसे पहले लुढ़केगा, ये आ जाएगा जीरो पॉइंट एट। तो कह रहा है कि कम से कम दो लोग सर्वाइव कर रहे हैं, तो दो लोग सर्वाइव करना मतलब ऐसे हो सकता है कि ए सर्वाइव कर रहा है, बी सर्वाइव कर रहा है, लेकिन सी सर्वाइव नहीं कर पा रहा, या फिर ए सर्वाइव कर रहा है, बी सर्वाइव नहीं कर पा रहा, सी सर्वाइव कर रहा है, या फिर हो सकता है कि ए ही लुढ़क गया पहले और बी और सी दोनों बचे हुए हैं, probability है, कुछ भी हो सकता है, या फिर तीनों के तीनों ही सर्वाइव कर रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है कि तीनों ही सर्वाइव कर रहे हैं, एटलीस्ट टू बोला है उसने। अब ये सारी जो probability है आप इसमें वैल्यू पुट कर दो, ठीक है। अगर हम वन में से माइनस करके करेंगे तो फिर हम कौन सा केस ले सकते हैं कि इनमें से एक भी सर्वाइव नहीं कर रहा, लेकिन एक सर्वाइव करने वाला भी लेना पड़ेगा तो उससे भी लंबा ही हो जाएगा, कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो पी ए और पी बी देखो जीरो पॉइंट सेवन और जीरो पॉइंट फोर और जीरो पॉइंट सेवन, जीरो पॉइंट फोर और सी नोट आ जाएगा जीरो पॉइंट एट। पी ए आपके पास है zero point seven, P B naught zero point six, P C zero point two plus A naught आ गया आपके पास zero point three, P B zero point four, zero point two और तीनों आ गए zero point seven, zero point four, zero point two. इनको करो मल्टीप्लाई, आठ चौक बत्तीस, सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस और एक बाईस। इधर से देखो छः दूनी बारह, सत्ते चौरासी प्लस तीन चौक बारह दूनी चौबीस प्लस सात चौक अट्ठाईस दूनी छप्पन। इनको प्लस करो, छः चार दस, चार चौदह, चार अट्ठारह, बचा एक, दो और एक तीन, तीन और आठ ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह और पाँच अट्ठारह, फिर एक बचा दो और एक तीन, तीन तीन, तो zero point three eight eight option बना इसका डी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, ये कहता है कि Tom speak truth in 30% cases and Dick speak truth in 25% cases, what is the probability that they would contradict each other. Contradict का मतलब है कि एक सच बोल रहा है एक झूठ बोल रहा है। तो इसके सच बोलने की 30% है टॉम की, probability ऑफ टॉम ये 30% यानी 30/100, और probability of Tom not speak truth 70/100। Dick की 25% है सच बोलने की, 25/100, और इसकी डिक के सच ना बोलने की 75/100। तो कह रहा है कि दोनों आपस में कंट्राडिक्ट कर रहे हैं। कंट्राडिक्ट कर रहे हैं मतलब अगर ये टॉम सच बोल रहा है तो डिक झूठ बोल रहा है, या फिर टॉम झूठ बोल रहा है तो डिक सच बोल रहा है। मतलब दोनों एक दूसरे के अपोजिट चलेंगे, बनती नहीं है बिल्कुल भी, एक झूठ बोलेगा दूसरा सच बोलेगा बोलेगा। तो यहाँ पर आ गया देखो तीन पंजे पंद्रह, तीन सत्ते इक्कीस और एक बाईस, चार जीरो आ जाएंगी। पच्चीस सत्ते कितना होता है एक सौ पचहत्तर। इन दोनों को ऐड कर दो, जीरो जीरो सात दो नौ और एक दस, दो तीन और एक चार, नीचे आ जाएगा टेन थाउजेंड। ये कैंसिल हो गया, जीरो पॉइंट फोर आंसर आ गया, यानी आंसर आ गया इसका ट्वेल्थ का बी। क्वेश्चन नंबर 13 में कहता है कि there are two urns, the first urn contain 3 red and 5 white balls, whereas the second urn contain 4 red and 6 white ball. A ball is taken at random from the first urn and is transferred to the second urn. Now another ball is selected at random from the second urn. The probability that the second ball would be red. तो सेकंड वाली बॉल आप निकालोगे ना ट्रांसफ़र करने के बाद, वो रेड बॉल होगी। तो अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो पहले वाला बैग है उससे एक बॉल ट्रांसफ़र कर रहे हैं। अब ट्रांसफ़र जब हम करेंगे तो दो केस बनेंगे। अगर ट्रांसफ़र बॉल आपकी रेड है तो ट्रांसफर्ड बॉल इज रेड, या फिर ट्रांसफर्ड बॉल इज वाइट। अगर आपने रेड बॉल ट्रांसफ़र करी तो रेड बॉल ट्रांसफ़र करने की probability होगी थ्री अपॉन एट। अब ऐसा करने के बाद जब आप सेकंड वाले बैग पर जाते हो तो आपने एक रेड बॉल ट्रांसफ़र करी है, यहाँ पर 4 रेड थी तो 5 रेड हो गई, 5 रेड हो गई और 6 वाइट हो गई, यानी टोटल 11 बॉल हो गई। अब उस 11 बॉल में से आपने जो बॉल निकाली है वो रेड वाली बॉल की probability बतानी है। तो रेड वाली बॉल आपके पास बन गई 5, टोटल बॉल होगी 11। ये हो गया। इस वाले केस में क्या होगा कि आपने जो बॉल ट्रांसफ़र करी है वो वाइट ट्रांसफ़र करी है, तो वाइट की probability आ गई फाइव अपॉन में एट, फिर आप दूसरे बैग पर गए तो दूसरे बैग में वाइट बॉल बढ़ गई है, रेड बॉल तो उतनी है, लेकिन आपको निकालनी तो रेड बॉल ही है। तो रेड बॉल निकालोगे आ जाएगा चार अपॉन में इलेवन। अब इन दोनों को प्लस कर दो तो आ जाएगा फिफ्टीन और यहाँ से आ जाएगा ट्वेंटी, दोनों का डिनोमिनेटर में आएगा एटी एट, तो thirty five upon eighty eight, answer बनेगा थर्टीन का बी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पे चलते हैं किस पर, फोर्टीन पर। For a group of student thirty forty fifty percent fail in physics, chemistry and and at least one of them two subject. यानी ये तो फिजिक्स में फेल होने की है, ये केमिस्ट्री में फेल होने की है, और ये at least one of the two subject, यानी दोनों में से किसी एक सब्जेक्ट में फेल होने की है। मतलब ये थर्टी परसेंट क्या है, मान लेते हैं इसे हम फिजिक्स है, ये फेल होने की है तो डैश लगा देता हूँ थर्टी परसेंट, केमिस्ट्री में फेल होने की फिफ्टी परसेंट, और at least one of them या तो इसमें फेल हो रहे हैं या उसमें फेल हो रहे हैं, ठीक है। तो probability ऑफ फिजिक्स यूनियन ये ये कितना आपके पास fifty percent. In an examination is select examine is selected random, what is the probability that he passed in physics. तो पहले इनकी पास होने की निकाल लो, फिर आगे देखेंगे। तो ये सेवेंटी आएगा, ये फिफ्टी रहेगा, नहीं फिफ्टी नहीं था, ये फोर्टी था ना, ये तो ये फोर्टी था, तो ये सिक्सटी आ जाएगा। और इसका फार्मूला होता है one minus P intersection C. तो ये आपके पास ये आ गया, तो इसको इधर ले जाके इसमें से माइनस करोगे तो इंटरसेक्शन भी पी इंटरसेक्शन सी भी यही आ जाएगा। अब इसके बाद इसने प्रोबेबिलिटी हमसे पूछी कि what is the probability that he passed in physics, कि पास हो चुका, फिजिक्स में पास होने की प्रोबेबिलिटी बताओ, if it is known that he failed in chemistry, और केमिस्ट्री में वो फेल हो चुका है ये हमें पता है। तो हमें आज पूछ क्या रहा है ये probability of pass in physics and given that he failed in chemistry, ये पूछ रहा है। तो इसका मतलब ऊपर तो आएगा हमारे पास probability of P intersection C naught, नीचे आएगा प्रोबेबिलिटी ऑफ सी नॉट। अब सी नॉट तो आपके पास है, सी नॉट तो आपके पास है, लेकिन ये नहीं है, तो इसको निकाल लेते हैं पहले। ये आएगा पी इंटरसेक्शन सी नॉट, इसका मतलब है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ पी में से आपको इंटरसेक्शन कर देना माइनस इसका, यानी फिजिक्स में पास है केमिस्ट्री में फेल है, ठीक है। तो फिजिक्स में पास है केमिस्ट्री में फेल है, प्रोबेबिलिटी ऑफ पी पी आपके पास है सेवेंटी और इंटरसेक्शन आया हमारे पास फिफ्टी, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी अपॉन में हंड्रेड। तो ये रखना आपको इंटरसेक्शन में ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड ऊपर और नीचे सी नॉट मतलब फोर्टी अपॉन हंड्रेड, तो ये आ जाएगा zero point one upon two, point decimal में आएगा और वैसे वन अपॉन टू आएगा। तो हमें फ्रैक्शन में दिया हुआ है तो हम ये यूज़ करेंगे। क्वेश्चन नंबर 15 पे चलते हैं। 15 में कहता है कि packet of 10 electronic component is known to include 2 defective, दो डिफेक्टिव हैं तो बाकी के मतलब नॉन डिफेक्टिव ही हो गए। If a sample of 4 component is selected random from the packet, what is the probability that the sample does not contain more than defective item. एक से ज़्यादा डिफेक्टिव आइटम नहीं होगा, एक से ज़्यादा डिफेक्टिव नहीं होगा तो इसका मतलब एक डिफेक्टिव हो सकता है या जीरो डिफेक्टिव हो सकते हैं। तो probability ऑफ आपको जीरो निकालनी है और probability ऑफ 1 निकालनी है। अब कितने आइटम आपको निकालने हैं? आपको निकालने हैं 4 कंपोनेंट, ठीक है। तो 4 कंपोनेंट का सैंपल आपको लेना है और उसमें से एक भी डिफेक्टिव नहीं है। डिफेक्टिव की प्रोबेबिलिटी कितनी बनेगी? टू अपॉन टेन, और नॉन डिफेक्टिव की प्रोबेबिलिटी बनेगी एट अपॉन टेन। तो ये कह रहा है कि भाई 4 में से एक भी डिफेक्टिव आइटम नहीं है, तो डिफेक्टिव की प्रोबेबिलिटी टू अपॉन टेन है, ये एक भी नहीं है। एट अपॉन टेन ये कितने हैं? 4। 1 का मतलब हो गया कि आपके पास एक डिफेक्टिव आइटम है, यानी फोर सी वन, तो टू बाई टेन एक बार आएगा और एट बाई टेन तीन बार आएगा। ये 1 हो गया, ये 1 हो गया, ये एट बाई टेन यानी फोर अपॉन फाइव की पावर फोर होगी। फोर सी वन आ गया फोर, फोर टू जा एट, एट अपॉन में टेन, और इधर से आ जाएगा आपके पास, इसको भी वैसे ही काट देंगे तो फोर अपॉन फाइव की पावर हो गया थ्री। अब इसको अगर आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये भी फोर अपॉन फाइव ही बचा, तो फोर अपॉन फाइव की पावर फोर इधर है, फोर इधर है, तो ये आ गया two times of four upon five की पावर फोर। अब फोर की पावर फोर कितना होता है आपके पास? आंसर तो ये नहीं आ रहा, आंसर ये नहीं आ रहा। क्वेश्चन नंबर 15 में कहता है कि packet of 10 electronic component is known to include 2 defective. अगर 2 डिफेक्टिव हैं तो इसका मतलब नॉन डिफेक्टिव हो गए हमारे पास 8, और probability भी निकाल देते हैं, डिफेक्टिव की है टू अपॉन टेन, नॉन डिफेक्टिव की हो गई एट अपॉन टेन। अब कहता है if a sample of 4 component, 4 component आपको निकालने हैं, is selected random from the packet, what is the probability that the sample does not contain more than one defective. एक से ज़्यादा डिफेक्टिव आइटम नहीं होंगे, एक से ज़्यादा डिफेक्टिव नहीं होंगे तो एक डिफेक्टिव हो सकता है या फिर जीरो डिफेक्टिव हो सकता है। यानी probability ऑफ जीरो आपको निकालना है, probability ऑफ निकालने तो आपको 4 ही सैंपल हैं, ठीक है, probability of zero plus probability of 1।
तो जीरो का मतलब है कि एक भी डिफेक्टिव नहीं निकल रहा, चारों के चारों कौन से निकल रहे हैं, नॉन डिफेक्टिव निकल रहे हैं। नॉन डिफेक्टिव कितने हमारे पास, आठ। तो आठ में से हमें कोई भी चार के चार चूज़ कर लेने हैं। टोटल आपके पास दस है, टेन सी फोर, या फिर एक डिफेक्टिव निकल रहा है, यानी जो आठ नॉन डिफेक्टिव है उसमें से तीन लेने हैं और एक डिफेक्टिव जो है आपके पास वो इन दोनों में से लेना है। नीचे तो वही रहेगा ten C four. Eight C four को अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो क्या आएगा आपके पास, ये तो टेन सी फोर है तो को तो हम कॉमन ही निकाल देते हैं बाहर। अंदर देखो एट सी फोर का मतलब आ गया एट सेवन सिक्स फाइव, नीचे आ जाएगा four factorial, four into three into two into one, बाकी जो चीज़ें हैं वो कट गई। एट सी थ्री हो गया एट सेवन सिक्स और नीचे थ्री फैक्टोरियल है तो three into two into one और टू सी तो टू के बराबर ही होता है। और टेन सी फोर को सॉल्व करेंगे तो ये होता है दो सौ दस के बराबर। यहाँ से देखो तीन दूनी छः, चार दूनी आठ, ठीक है, तीन दूनी छः, तो यहाँ से आ गया आपके पास सात दूनी चौदह, चौदह पंजे सत्तर, प्लस यहाँ पर आएगा आठ दूनी सोलह, सोलह सत्ते एक सौ बारह, तो ऊपर आ गया दो, सात और एक आठ, एक, नीचे आ गया ये दो से काट दो नाइन्टी वन, और सात से कट जाएगा तेरह पे, ये कट जाएगा पंद्रह पे, तेरह बटे पंद्रह यानी फिफ्टीन का ऑप्शन हुआ सी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं, इसमें कहता है कि eight identical balls are placed at random in the three bags. आठ आइडेंटिकल बॉल हैं, उनको आपको रैंडमली थ्री तीन बैग में से किसी में भी रखना है। What is the probability that the first bag will contain three balls? हमें probability बतानी है कि जो पहले वाला बैग है उसके अंदर तीन बॉल आएंगी। तो अगर हम टोटल नंबर ऑफ वेज की यहाँ पर बात करें तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितने बनेंगे? जब आप पहली बॉल लेके जाओगे, ठीक है, तो आपके पास पहली बॉल लेके जाओगे तो तीन बैग आपके पास अवेलेबल है, यानी किसी भी बैग में आप ये डाल सकते हो। तो यहाँ पर आ गया ऑप्शन थ्री। फिर जब अगली बॉल लेके जाओगे ये एक बॉल हुई, फिर अगली बॉल लेके जाओगे तो तीनों बैग फिर आपके पास अवेलेबल है, फिर अगली बॉल लेके जाओगे, इस तरह से करते करते आप इसमें आठों की आठ बॉल निकाल लोगे, यानी थ्री की पावर एट, क्योंकि किसी भी बैग में आप डाल सकते हो, आठों की आठों एक बैग में भी डाल सकते हो, ठीक है। ये तो हो गया टोटल नंबर ऑफ वेज। अब ये कह रहा है कि भाई it is the probability of the first bag will contain three ball. अगर पहले वाले बैग में तीन बॉल हो जाए तो यानी बाकी के जो दो, पांच बॉल हैं वो किस में होंगी, बाकी के दो बैग में होंगी, तो उसके नंबर ऑफ वेज कितने बनेंगे, तो यही concept अगर आप फॉलो करोगे तो आ जाएगा टू की टू की पावर फाइव। ठीक है, अब probability क्या बनेगी, आपने ये जो जो पहला बैग है उसके अंदर तीन बॉल डाल दी, अब बाकी की जो बॉल है वो दूसरे बैग में डाल रहे हो आप, तो उसकी probability ये आ गई। टोटल आपके पास ये है थ्री की पावर एट इन टू में, अब बॉल आप कितनी थी आपके पास आठ, आठ में से तीन बॉल निकाल रहे हो आप, तो एट सी थ्री, ठीक है, बैग के अंदर डालने के लिए। अब यहाँ से बस इसको सिंप्लीफाई करो आप, ऊपर आ जाएगा थर्टी टू, एट सी थ्री को अगर आप सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा एट सेवन सिक्स, नीचे थ्री की पावर एट ये हो गया, और एक थ्री फैक्टोरियल यानी थ्री इंटू में टू, तो थ्री टू ज़ा सिक्स, ये कैंसिल हो जाएगा। अब ये सारा आप सिंप्लीफाई करो, तो इसको सिंप्लीफाई करके देखो थर्टी टू एट और सेवन, इसको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी टू एट सेवन को मल्टीप्लाई करके आपको थ्री से डिवाइड करना है, ठीक है, कितनी बार, आठ बार, या आप सीधा ही कर सकते हो थ्री थ्री ज़ा नाइन कर दिया, फिर नाइन से डिवाइड कर लो, फिर नाइन से कर लो, फिर नाइन से कर लो, तो हमारे पास आ रहा है zero point seven two seven three one, ये हमारे पास ऑप्शन आ रहा है सिक्सटीन का ए। सेवनटीन में कहता है कि भाई X X and Y stand in a line with six other people. X और वाई जो है वो छः लोगों के साथ लाइन में खड़े हैं, यानी टोटल जो पर्सन है वो हो गए आपके पास आठ। ठीक है, अब कह रहा है कि what is the probability that there are three person between them, तो इनके बीच में कितने लोग, इनके बीच में अगर तीन लोग आएंगे तो हमें उसकी probability बतानी है। तो नीचे तो टोटल तो आपके पास आठ लोग हैं, तो नीचे तो आपके पास आठ फैक्टोरियल आएगा। ऊपर आप सिंप्लीफाई करो, ऊपर आप कैसे आपको रखना है। देखो इसने बोला है कि भाई एक्स और वाई के बीच में, एक्स और वाई के बीच में यहाँ पर तीन लोग आने हैं। तो अब ये नहीं पता कि भाई एक्स किधर रखना है या इधर रखना है, एक्स वाई के बीच में होना चाहिए, एक्स उधर भी हो सकता है इधर भी हो सकता है। तो इसका मतलब दो फैक्टोरियल तो ये आ गया कि एक्स उधर हो या इधर हो, दो ऑप्शन तो इसके ही आ गए। अब उसके बीच में जब आप यहाँ पर तीन लोग रखेंगे तो पहले आपको तीन लोग सेलेक्ट करने पड़ेंगे। वो कहाँ से सेलेक्ट करोगे, आपके पास छः लोग हैं एक्स वाई के अलावा, उस छः में से कोई से भी आपने तीन लोग सेलेक्ट कर लिए, सिक्स सी थ्री आ गया। अब जो आपने सेलेक्ट करे उसमें से जो पहला वाला बंदा है उसको आपके पास कितने ऑप्शन बनेंगे यहाँ पर, थ्री फैक्टोरियल, यानी तीन प्लेस में से कहीं भी आ सकता है, तो थ्री फैक्टोरियल आ गया। ठीक है, उन तीनों को रखने के लिए या three into two into one सीधा कर दो, तो थ्री फैक्टोरियल आ गया। और क्या रह गया यहाँ पर हमारे पास, अब जो हम यहाँ पर टोटल हमारे पास आठ लोग थे, पांच लोग तो ये हो गए, बाकी इसके अलावा तीन लोग और आ गए। अब ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है ना कि ये यहाँ पर होंगे, ये कहीं भी होंगे, ये कहीं और भी हो सकते हैं, मतलब ये वाला पर्सन यहाँ ना हो कि यहाँ हो सकता है, लेकिन जहाँ भी जाएंगे ये जाएंगे तो इकट्ठे ही।
ये पूरा एक ग्रुप काउंट होगा, फिर दो तीन चार, चार लोग हो गए, तो इंटू में फोर फैक्टोरियल। अब इसको सिंप्लीफाई करो, इससे हमारा आंसर बनेगा। तो टू फैक्टोरियल तो आ गया टू, सिक्स फैक्टोरियल हो जाएगा कितना, सिक्स फाइव फोर यानी ट्वेंटी आ जाएगा ये, थ्री फैक्टोरियल सिक्स हो गया, फोर फैक्टोरियल को ऐसे ही रहने दो, एट फैक्टोरियल आ जाएगा eight seven six five four, इससे कैंसिल करो, छः से ये कैंसिल करो, ठीक है, दो से आप ये कैंसिल करो, चार से आप ये कैंसिल करो, पाँच से आप ये कैंसिल करो, तो बच गया वन अपॉन सेवन। तो ऑप्शन आ गया आपके पास सेवनटीन का सी। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर एटीन, एटीन में कहता है कि आपके पास पी ए है, पी बी है, पी ए इंटरसेक्शन बी है, what is P A not B not, ये आपको निकालना है। अब ए नॉट बी नॉट, इसके लिए जो फार्मूला हमारा बनेगा, ये ऊपर तो आएगा इसका इंटरसेक्शन और नीचे आएगा probability ऑफ बी नॉट। अभी जो इंटरसेक्शन होता है ये किसके बराबर होता है, ये होता है one minus P A union B के, और नीचे बी नॉट का इंटरसेक्शन, ओ बी नॉट है, बी नॉट की प्रोबेबिलिटी हो तो आप यहाँ से निकाल ही सकते हो, बी नॉट आ जाएगा आपके पास टू अपॉन थ्री, तो नीचे आ गया आपके पास टू अपॉन थ्री। अब ये पी ए यूनियन बी निकालना है, यूनियन के लिए आपको ये सारी चीज़ें दे ही रखी है, तो यूनियन का फार्मूला क्या होता है, यूनियन के फार्मूले में आता है P A plus P B minus P A intersection B. LCM लेंगे बारह आ जाएगा, यहाँ से छः, यहाँ से चार, यहाँ से तीन, छः चार दस, दस में से तीन गए सात, सेवन अपॉन में ट्वेल्व। तो यहाँ पर रखेंगे one minus seven upon twelve upon two upon three, तो twelve minus seven five upon twelve, और ये थ्री ऊपर कर दो, टू इधर ले आओ, तो आ जाएगा फाइव अपॉन में एट। तो ऑप्शन बना एटीन का सी। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। जो नाइनटीन क्वेश्चन है उसके अंदर आपको कहता है ये चार डिजिट दे रखिए, one two four six are selected random to form a four digit number. चार डिजिट का नंबर आपको बनाना है। तो टोटल जो चार डिजिट के नंबर हैं वो तो आ गए आपके पास, चार डिजिट है ना आपके पास, उससे चार डिजिट का नंबर बनाओगे तो ये तो आ जाएगा फोर फैक्टोरियल, ये तो आ जाएगा टोटल नंबर इतने बन सकते हैं। तो what is the probability that the number so form would be divisible by four. अगर हम डिविजिबल बाय फोर बनाना चाहें तो हमें क्या देखना पड़ेगा, जो लास्ट की जो दो डिजिट हैं, जैसे चार डिजिट का नंबर आप बना रहे हो तो डिविजिबल बाय फोर का मतलब ये लास्ट की जो दो डिजिट हैं ये चार से डिवाइड होनी चाहिए, तभी वो डिविजिबल बाय फोर आता है। तो अब लास्ट की जो चार डिजिट हम इनको अगर यूज़ करके बनाएं तो क्या क्या बन सकती है, देखो अगर हम वन के साथ यहाँ पर ये पहली दो डिजिट, ठीक है, वन के साथ मैं ऐसे ले लूँ तो भी चार से डिवाइड होगा, वन के साथ मैं ये ले लूँ तो भी चार से डिवाइड होगा, और तो नहीं होगा कुछ। टू के साथ अगर मैं ले लूँ फोर तो चार से डिवाइड हो जाएगा, टू के साथ सिक्स लेंगे तो नहीं होगा, टू के साथ वन लेंगे तो भी नहीं होगा। अगर मैं पहले नंबर चार रख दूँ और चार के साथ अगर मैंने यहाँ पर लिया, चार के साथ कुछ भी नहीं आएगा, चार के साथ तो अगर एक रखूँगा, दो रखूँगा तो चार से डिवाइड नहीं होगा, छः रखेंगे तो भी नहीं होगा, तो ये तो कैंसिल करो। छः रखते हैं यहाँ पर, तो छः रखते हैं तो यहाँ पर मैं चार रखूँगा तो चार से डिवाइड हो जाएगा। तो बस ये चार ही नंबर बनेंगे जो चार से डिवाइड हो सकते हैं। अब ये बच गई ये दोनों प्लेस, इन दोनों प्लेस पर बाकी के जो दो नंबर बचे कहीं कोई सा भी रख दो, क्या फ़र्क पड़ेगा, हमें तो बस इसको देखना है ना। तो चार नंबर तो ये हो गए, ठीक। और ये जो प्लेस है इस प्लेस के लिए हम क्या करेंगे, बाकी के जो दो प्ले दो नंबर हैं उनके लिए दो प्लेस है हमारे पास, तो यानी इंटू में टू फैक्टोरियल, तो ये आ जाएगा फोर इंटू में टू, नीचे आ जाएगा फोर थ्री टू और वन, इससे कैंसिल, इससे कैंसिल, आंसर आएगा वन अपॉन थ्री, यानी नाइनटीन का ऑप्शन बनेगा डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी में इसने बताया कि probability दे रखी है, उनका एक्स दे रखा है, रैंडम वेरिएबल दे रखा है, स्टैंडर्ड डेविएशन बताना है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन का जो फार्मूला है उसमें आपको एक तो ई एक्स चाहिए, ई एक्स का मतलब होता है एक्स को उसकी probability से मल्टीप्लाई करो, यानी वन इंटू में zero point five fifteen, two into में zero point two five, four into में zero point two zero, five into में zero point three zero and six into में ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो। इसको मल्टीप्लाई करेंगे ये आएगा पच्चीस दूनी पचास, बीस चौक अस्सी, पाँच तीन पंद्रह, और डेसिमल गलत लगा दिया इसमें, पंद्रह मतलब डेसिमल आएगा यहाँ पर वन पॉइंट फाइव बनेगा, और सिक्स टेन दस सिक्सटी, ज़ीरो पॉइंट टेन सिक्स सिक्सटी यानी ज़ीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। इन सबको ऐड करो, ऐड करोगे आप तो ये बनेगा कितना, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और आठ, ग्यारह आठ उन्नीस, उन्नीस पाँच चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस, दो बचेगा, दो और एक तीन, और एक यहाँ पर पाँच था, थ्री पॉइंट फाइव फाइव। अब निकालोगे आप ई एक्स स्क्वायर, तो ई एक्स स्क्वायर का मतलब जो एक्स है उसका स्क्वायर करके फिर मल्टीप्लाई करना है। अब देखो पहला तो सेम ही रहेगा, यहाँ आएगा पच्चीस चौक सौ, सौ का मतलब आ गया वन, यहाँ आ जाएगा सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, थ्री पॉइंट टू प्लस पच्चीस, पच्चीस तीन पचहत्तर, सेवन पॉइंट फाइव, छत्तीस, छत्तीस को इससे करेंगे तीन सौ साठ मतलब थ्री पॉइंट सिक्स। अब इनको ऐड करोगे तो ये पाँच है और पाँच ही रहेगा ये, तो ये आएगा छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह और एक चौदह, बचा एक, ठीक है, एक और एक दो, दो और तीन पाँच, पाँच सात बारह, बारह और तीन पंद्रह। अब स्टैंडर्ड डेविएशन जो होता है उसका फार्मूला होता है, आपको स्क्वायर रूट करना है किसका, E X square minus E X का होल स्क्वायर। अब ई एक्स स्क्वायर की वैल्यू आपके पास कितनी है, ई एक्स स्क्वायर आ रहा आपके पास fifteen point four five minus three point five five का अगर आप स्क्वायर करेंगे थ्री पॉइंट फाइव फाइव ये आ रहा twelve point six zero two five. इन दोनों को कर लेते हैं माइनस, तो माइनस करने पर आपके पास वैल्यू आएगी two point eight four seven five और इसका अब करना है हमें square root, square root of two point eight four seven five, तो यार one point six eight, one point six eight seven मतलब राउंड ऑफ करेंगे तो वन पॉइंट सिक्स नाइन ये आपके पास आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें आपको कहता है कि packet of ten electronic component is known to include three defective, तीन डिफेक्टिव है, तो सात नॉन डिफेक्टिव हो गए। If four component are selected from the packet at random, what is the expected value of the number of defective? Expected value बतानी है, मतलब आपको पहले डिस्ट्रीब्यूशन बनाना पड़ेगा। अब डिस्ट्रीब्यूशन अगर आप बनाओगे तो x की वैल्यू क्या क्या हो सकती है। अगर आपको तीन बल्ब, तीन जो कंपोनेंट है वो चूज़ करने हैं और जो x है यहाँ पर नंबर ऑफ डिफेक्टिव है, तो नंबर ऑफ डिफेक्टिव जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है। अब इनकी probability निकालो। अगर नंबर ऑफ डिफेक्टिव जीरो है तो जो आप यहाँ पर तीन कंपोनेंट चूज़ कर रहे हो वो तीनों के तीनों कौन से होंगे, नॉन डिफेक्टिव होंगे, यानी सेवन सी थ्री टोटल आ जाएगा टेन सी थ्री। तो सेवन सी थ्री को अगर आप सॉल्व करते हो तो ये आ जाएगा आपके पास थर्टी फाइव, और टेन सी थ्री को अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा आपके पास टेन नाइन एट थ्री और टू, चार तीन बारह, वन ट्वेंटी। ठीक है, उसके बाद अगर हम वन लेते हैं, वन का मतलब है कि आपने एक डिफेक्टिव लिया, डिफेक्टिव कितने थे आपके पास, तीन। If four component are selected, चार कंपोनेंट हमें सेलेक्ट करने हैं तो हमें एक और लेना पड़ेगा। ठीक है, तो चार कंपोनेंट सेलेक्ट करने हैं भाई, यहाँ से हम तीन डिफेक्टिव हैं लेकिन कंपोनेंट जो है वो चार आपको सेलेक्ट करने हैं, तो चार सेलेक्ट करेंगे मतलब चारों के चारों नॉन डिफेक्टिव आ गए, यानी सेवन सी फोर, नीचे आ जाएगा टेन सी फोर। अब सेवन सी फोर को आप सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा आपके पास सेवन सिक्स फाइव, वही बनेगा थर्टी फाइव ही बनेगा, क्योंकि सेवन सी थ्री और सेवन सी फोर दोनों बराबर ही होते हैं, तो ये आपके पास थर्टी फाइव ही बनेगा, ऊपर दो करने की ज़रूरत ही नहीं। टेन सी फोर को देखो, टेन सी फोर को अगर हम करेंगे यहाँ पर सात ये इक्कीस, तो ये दो सौ दस आएगा। उसके बाद एक, एक का मतलब है कि हमने एक तो डिफेक्टिव ले लिया, डिफेक्टिव हमारे पास तीन थे, एक डिफेक्टिव आ गया और बाकी जो सात है उसमें से तीन नॉन डिफेक्टिव आ गए, तो थ्री सी वन थ्री आ जाएगा, ये थर्टी फाइव ही रहेगा, नीचे टू वन ज़ीरो आ जाएगा, वन ज़ीरो फाइव अपॉन में टू वन ज़ीरो। टू का मतलब है कि तीन में से हमने दो निकाले और सात में से भी दो निकाले, थ्री सी टू हो जाता है आपके पास कितना, थ्री, और सेवन सी टू हो जाएगा हमारे पास सात इक्कीस, तो ये आ जाएगा सिक्सटी थ्री अपॉन में टू वन ज़ीरो। यहाँ पर आ जाएगा three C three seven C zero और सॉरी वन, तो टेन सी फोर, तो थ्री सी थ्री वन हो गया, सेवन सी वन हो गया, यानी सेवन अपॉन में टू वन ज़ीरो। अब यहाँ पर कह रहा है कि चार डिफेक्टिव, तो चार तो डिफेक्टिव पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि डिफेक्टिव तो तीन ही हमारे पास है, तो इसकी probability बन जाएगी ज़ीरो। और डिस्ट्रीब्यूशन आपका ठीक बन रहा है ये चेक करने के लिए देखो इसका टोटल वन आना चाहिए, पाँच पाँच दस, दस और दस बीस, बचे दो, दो और तीन पाँच, पाँच और छः ग्यारह, एक और एक दो, ठीक आ रहा है। अब हमें लेकिन निकालनी है इसकी एक्सपेक्टेड वैल्यू। एक्सपेक्टेड वैल्यू में x को इसके पी एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, x को पी एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो क्या आएगा, जीरो आ जाएगा यहाँ से, तो वन को इससे करेंगे यही आ जाएगा, टू को इससे करेंगे तो दो तीन छः, दो छः बारह, तीन को इससे करेंगे इक्कीस और लास्ट वाला भी जीरो है, तो इन सब का टोटल आप करोगे तो डिनोमिनेटर सबका सेम है, तो पाँच छः ग्यारह और एक बारह, दो दो चार और एक पाँच, एक और एक दो, टू फिफ्टी टू अपॉन में टू वन ज़ीरो। अब इसको देखो डेसिमल में आंसर पूछ रहा है तो टू फिफ्टी टू को टू वन ज़ीरो से डिवाइड कर लेते हैं, टू फिफ्टी टू को डिवाइड करो टू वन ज़ीरो से, तो यार one point two, one point two मतलब वन पॉइंट टू ज़ीरो, तो ट्वेंटी फर्स्ट का आंसर बना हमारा ए। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पर। ट्वेंटी टू में कहता है कि the probability that there is at least one error in an account statement prepared by three person A B C are this and this. A गलती इतनी करता है, बी इतनी गलती करता है, सी इतनी गलती करता है। If A B C are prepare sixty seventy and ninety such statement, A ने इतनी स्टेटमेंट करी, बी ने इतनी स्टेटमेंट तैयार करी, सी ने इतनी स्टेटमेंट तैयार करी, तो expected number of correct statement, तो करेक्ट स्टेटमेंट की निकालनी है। ये जो probability दे रखी है ना, ये रॉन्ग की दे रखी है उसने कि ये एरर करते हैं, तो एरर नहीं करते हैं, इसकी इसकी क्या बनेगी, एरर नहीं करने की जीरो पॉइंट एट, और ये कितनी स्टेटमेंट चेक कर रहा है, सिक्सटी, मल्टीप्लाई कर दो। इसकी एरर ना करने की आएगी जीरो पॉइंट सेवन, और ये कितना करता है चेक, सेवेंटी, इसकी है जीरो पॉइंट नाइन, और ये चेक कितने कर रहा है, नाइन्टी स्टेटमेंट। इनको सॉल्व करो, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, और यहाँ जाएगा सेवन सेवन फोर्टी नाइन, इधर आ जाएगा नाइन नाइन एटी वन, तो नौ आठ सत्रह और एक अट्ठारह, बचेगा एक, आठ और एक नौ, नौ चार तेरह, तेरह और चार सत्रह, तो वन सेवेंटी एट, तो ट्वेंटी टू का ऑप्शन आ जाएगा सी।
A bag contain six white and four red ball. एक बैग है जिसके अंदर छः वाइट बॉल हैं और चार रेड बॉल हैं। If a person draw two balls and receive rupees ten and twenty for a white and the red ball respectively, तो मतलब पहले वो वाइट बॉल निकालता है और रेड बॉल निकालता है, तो उसके हिसाब से अगर वाइट बॉल निकालता है तो उसको दस रुपये मिलेंगे, रेड बॉल निकालता है तो उसको बीस रुपये मिलेंगे। देन इज़ एक्सपेक्टेड अमाउंट, तो उसका एक्सपेक्टेड अमाउंट क्या होगा? तो पहले हम यहाँ पर जो अमाउंट वो जीतेगा या हारेगा पहले वो निकाल लेते हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पर पहले वाला केस हम लेते हैं कि दो वाइट बॉल निकालता है, तो दो अगर वाइट बॉल निकालेगा तो उसमें उसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो क्या बनेगी? वाइट बॉल उसके पास है कितनी, छः, उसमें से दो वाइट बॉल निकालेगा, टोटल आ जाएगा टेन सी टू। अगर आप सिक्स सी टू को सॉल्व करोगे तो आ जाएगा फिफ्टीन, टेन सी टू को सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा फोर्टी फाइव। और यहाँ से अगर वो दोनों की दोनों रेड बॉल निकालेगा तो, तो रेड बॉल आपके पास चार, तो फोर सी टू को आप सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स, नीचे तो आएगा फोर्टी फाइव। और अगर वो एक रेड और एक वाइट निकाल रहा है तो एक वाइट थी निकाल दी यहाँ से, एक रेड निकाल दी, टोटल तो वही रहेगा, तो छः चौक चौबीस। अब जो अमाउंट वो जीतेगा या हारेगा, अगर पहला केस है कि दोनों वाइट बॉल निकाल ली तो वाइट बॉल निकालने पर उसको दस रुपये मिल रहे हैं, तो एक्स यहाँ पर क्या बनेगा, दस प्लस दस यानी बीस। यहाँ पर दोनों रेड बॉल निकाल रहे हैं तो बीस प्लस बीस चालीस। यहाँ पर एक रेड बॉल है और एक वाइट बॉल है, दोनों में से कोई भी इवेंट आ जाए तो यहाँ पर मिलेंगे उसे तीस। तो ये उसका एक्सपेक्टेड अमाउंट है, ठीक है। अब जो अमाउंट वो मतलब जीत सकता है या हार सकता है, और ये उसकी प्रोबेबिलिटी है। तो एक्सपेक्टेड अमाउंट जो ई एक्स आप निकालेंगे वो क्या आएगा आपके पास, इसको करेंगे इससे मल्टीप्लाई, तो फिफ्टीन टू ज़ा थ्री हंड्रेड अपॉन में फोर्टी फाइव, चार से करेंगे इसे टू फोर्टी अपॉन में फोर्टी फाइव, चौबीस तीय बहत्तर अपॉन फोर्टी फाइव। इन सबको ऐड करो, डिनोमिनेटर सबका सेम है, तो यहाँ आ जाएगा ज़ीरो, चार और दो छः, सात और दो नौ, नौ और तीन बारह। काटो इसे, नौ से काट लो, नौ पंजे पैंतालीस, नौ एकम नौ, नौ चौक छत्तीस, फिर पाँच से काटो ट्वेंटी एट। तो आंसर देखो ट्वेंटी एट, इसका ऑप्शन बनेगा आपका डी।
ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन में वेरिएंस निकालना, सब आपको डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन में यहाँ पर एक पंगा ये कर रखा है, इसने के दे रखा है। तो हमें ये पता है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है इसका सम वन के बराबर होता है। तो यहाँ पर देखो एक और दो तीन, तीन तीन छः, छः और तीन नौ और एक दस, तो हमारे पास यहाँ पर है टेन के और ये वन के बराबर है, तो के की वैल्यू आ गई वन अपॉन में टेन। तो जब हम वेरिएंस निकालते हैं तो वेरिएंस निकालने के लिए आपको ई एक्स चाहिए होगा। अब क्योंकि के की वैल्यू यहाँ पर वन बाई टेन आ रही है तो मैं probability को चेंज कर देता हूँ। के की जगह मैं वन बाई टेन कर देता हूँ, ये टू बाई टेन, इधर थ्री बाई टेन, फिर थ्री बाई टेन, फिर यहाँ पर वन बाई टेन। अब आपको ये नहीं लेना, अब आपको ये एक्स लेना है, ये पी लेना है। तो आप पहले ई एक्स निकालो। तो ई एक्स में हम क्या करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई वन अपॉन टेन प्लस टू टू ज़ा फोर अपॉन टेन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व अपॉन टेन, सिक्स थ्री ज़ा एटीन अपॉन टेन और एट वन ज़ा एट अपॉन टेन। अठारह आठ छब्बीस या अठारह बारह तीस ही हो गया, तीस और आठ अड़तीस, अड़तीस और पाँच तैंतालीस, फोर्टी थ्री अपॉन में टेन यानी फोर पॉइंट थ्री। फिर आपको ज़रूरत पड़ेगी ई एक्स स्क्वायर की, तो उसमें एक्स का स्क्वायर करके फिर इससे मल्टीप्लाई करना है पी से। तो एक्स का स्क्वायर करेंगे वन, तो ये वन ही वन अपॉन टेन ही रहेगा। यहाँ आएगा चार, चार को इससे मल्टीप्लाई, इधर आएगा सोलह, सोलह तीन अड़तालीस, इधर आएगा छः, छः छः छत्तीस दिए, छत्तीस दिए एक सौ आठ, एक सौ आठ नीचे तो दस ही रहेगा। उसके बाद आठ का स्क्वायर चौंसठ और उसको एक से करेंगे ये आएगा। अब इसका सम करो, देखो एक सौ आठ तो ये है, एक सौ आठ और आठ और एक नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस और आठ उनतीस, बचेंगे दो, दो छः आठ, आठ और चार बारह, दो और एक, एक और एक दो, टू टू नाइन अपॉन में टेन, यानी जाएगा ट्वेंटी टू पॉइंट नाइन। अब जो वेरिएंस होता है, वेरिएंस के फार्मूले में ई एक्स के स्क्वायर में से माइनस कर देते हैं ई एक्स का होल स्क्वायर, तो ट्वेंटी टू पॉइंट नाइन में से माइनस करेंगे फोर पॉइंट थ्री का स्क्वायर, तो फोर पॉइंट थ्री का स्क्वायर देखो कितना बनेगा, four point three into four point three, eighteen point four nine.
और 22.9 में से इसको कर दो आप माइनस 4.41, तो ऑप्शन आ रहा है आपके पास ये 4.41। तो इसी क्वेश्चन के साथ ही जो एक्सरसाइज थी हमारी probability की, ये कंप्लीट हमने कर ली है, probability पूरा चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Thanks to all of you.